आज के कुछ दिन पहले की गई उनके हत्या में शामिल पाँच लोगों को गिरफ्तार किया गया है। अब लेकिन जो नामजद जो आरोपी हैं वो अभी गिरफ्त से बाहर हैं। सुजीत मेहता जी की धर्मपत्नी श्रीमती सुमन मेहता जी ने जो आरोपित, जो नामजद आरोपी जिन्हें बनाया है, वो अभी भी गिरफ्त से बाहर हैं। ये बड़ा दुर्भाग्य की बात है। पाँच लोगों को गिरफ्तार किया गया है। अब उनके ऊपर कहाँ तक आरोप था या नहीं था, या पुलिस को कहाँ तक लगा, ये तो देखने और सोचने वाली बात है। लेकिन मैं पुलिस प्रशासन से मैं पूछना चाहता हूँ कि साहब, जो नामजद जो आरोपी हैं उन्हें कब गिरफ्तार करेंगे? हमें थोड़े बोल रहे हैं, गिरफ्तार करने का मतलब थोड़े होता है कि हाँ उसको सजा में जिसे मिल जाना। उसने गलत किया या नहीं किया, आप कम से कम बैठा करके पूछ तो सकते हैं। आखिर नामजद आरोपी बनाया गया, उन्हें आप 24 घंटे के लिए हिरासत में तो ले सकते हैं। हो सकता है कुछ वो अहम जानकारी आपको दे दें, लेकिन आप शायद औरंगाबाद के स्थानीय भाजपा सांसद सुशील सिंह जी के प्रभाव से प्रभावित हैं और उनके प्रभाव से प्रभावित होकर के कि कहीं आपका ट्रांसफर ना हो जाए, इसके डर से आप नामजद आरोपियों की गिरवान पे हाथ रखने से डर रहे हैं। हमें ऐसा महसूस होता है, क्योंकि ये वही सुशील सिंह जी सांसद महोदय हैं जो भाजपा की नीतियों और सिद्धांतों पर चलते हुए अपना कार्य करते हैं और उनका कार्य ये है कि जो लोग इंसाफ की गुहार मांगेगा उसके ऊपर केस ठोक दो। ये तो भाजपा की नीति और सिद्धांत में शामिल है, प्रोटोकॉल में शामिल है।
तभी तो हम गए थे वहाँ पे सुजीत मेहता जी की इंसाफ की लड़ाई को मज़बूत करने के लिए। सुजीत मेहता जी की आवाज़ जो कि आज वहाँ के स्थानीय युवाओं, स्थानीय बहनों, बेटियों, बुज़ुर्गों के मुखमंडल से निकलने लगा है, उनके विचार आज लोग अपने दिल में बसा करके चलते हैं। लोग रो रहे थे, लोग करा रहे थे, तब जाकर के मुझे इसकी सूचना मिली और तब जाकर के मैं सुजीत मेहता जी के घर गया। वहाँ जाने के बाद मैंने देखा कि सुजीत मेहता जी ही नहीं बल्कि इस घटना के पूर्व उनके पिताजी को भी हत्यारों ने हत्या करके हम सब के बीच से बहुत दूर कर दिया। आज सुजीत मेहता जी के घर में कोई मेल सदस्य नहीं है। मेल सदस्य के रूप में मैंने देखा कि सात साल का एक बच्चा है, आठ साल का, जो स्वर्गीय सुजीत मेहता जी का पुत्र है। एक छोटी सी बच्ची है, सुजीत मेहता जी की विधवा माँ है और स्वर्गीय सुजीत मेहता जी की विधवा पत्नी अब उस घर में है। अब वहाँ की आर्थिक व्यवस्था कैसे सुधरेगी, वहाँ के लोगों को मोरल सपोर्ट कौन देगा, ये सांसद महोदय की सोच से परे है। एक बार भी मुझे तकलीफ हुई इस बात का कि सांसद महोदय जितना टाइम, जितना वक्त मेरे ऊपर केस करवाने में लगाए, जितना दिमाग लगाए, उतना अगर उसका एक परसेंट भी दिमाग लगा करके अगर सुजीत मेहता जी के परिजनों से मिलने के लिए उनके घर चले जाते, तो मुझे लगता है कि एक मानवता के नाते और जनप्रतिनिधि के धर्म के नाते आपके लिए यह बहुत अच्छा रहता। आप वोट के नाम पे हर घर पे जाकर के हाथ जोड़ते हैं। मैं तमाम नेताओं से मैं पूछना चाहता हूँ और कहना चाहता हूँ कि जब चुनाव की बारी आती है तब तो एक भी घर नहीं छूटता है आपसे, एक घर नहीं छूटता है। खाना छूट जाए, पानी प्यास लगे, वो एक घंटा के लिए लेट हो सकता है। आपको वॉशरूम की अगर फीलिंग हो वो चल सकता है एक घंटा लेट से, लेकिन एक घर नहीं छूटना चाहिए, क्योंकि वोट लेने की बारी आती है। मैं तमाम नेताओं से मैं कह रहा हूँ, ऐसा नहीं कि ये बीजेपी के सांसद सुशील कुमार सिंह मैं कह रहा हूँ, लेकिन जब बात आती है, जब आप जीत जाते हैं और जब जनसेवा की बात आती है, तब आपकी व्यस्तता बढ़ जाती है।
आपकी व्यस्तता तब बढ़ जाती है। आपको जनता का दुख, जनता की आँसू आपको दिखाई नहीं देते। आप अंधे हो जाते हैं और बहरे हो जाते हैं, जनता की चीख आपको सुनाई नहीं पड़ती। तो इसका तो जवाब मिलेगा आपको, इसका जवाब जनता को हम जगाएँगे, जनता को हम जगाएँगे, क्योंकि जब तक जनता जागेंगे नहीं ना, तब तक कुछ नहीं होने वाला। हमें भी लोग बोला करते थे, जब मैं भी जब शुरू में जब चला था, अकेला चल दिया था समाज सेवा की ओर, घर परिवार को त्याग करके सब कुछ, खेत बाड़ी बेच करके क्या क्या मैंने नहीं किया। पिछले आठ साल से लगातार जनसेवा में लगा हूँ। मैंने कभी मीडियाबाजी किया क्या? नहीं किया, क्योंकि मेरा कोई शौक नहीं रहा। कभी मुझे कोई बड़ा चैनल वाला जो, जो अपने आप को बोलता है, उसने कभी मुझे दिखाया क्या मेरे कार्यों को? नहीं दिखाया।